अगामी 29 नवंबर को दुर्गापुर के सीटी सेंटर सीट स्रीजनी सभागार में राज्य के मुख्यमंतरी ममता बैनरजी प्रसासनिक बैठक करने आ रही है इसे लेकर बिभीने प्रसासनिक अधिकारी रह रहकर स्रीजनी इवम भगत सिंग स्टेडियम का नीरिक्षन कर रही है इस दिन मुख्यमंतरी के हेलिकेप्टर का ट्रायल किया गया मुल रूप से पूर्वेबं पसीम बर्दमान ये दोनों जिले के अधिकारी को को लेकर इस दिन ये बैठक की जाएगी जानकारी के अनुसार मुख्यमंतरी इस दिन सबसे पहले जमुरिया के एक बैठक में पहुंचेगी जिसके बाद हेलिकेप्टर से सीधे दुर्गापूर में आएगी जहां बगत सिंग स्टेडियम में उनका हेलिकेप्टर उतरेगा जहां हेलिपेट का निर्मान भी किया जा रहा है मुख्यमंतरी की सुरक्षय व्यवस्ता को बारीकी से देखने के लिए रविबार को हेलिकेप्टर पर सबार होकर स्टेडियम पहुंचे डाइरेक्टर सिक्योरिटी बीनीद गोयल उनके साथ थे आसनसोल दुर्गापूर पुलिस कमिस्नरेट के कमिस्नर लक्षमी नारायन मीना डीसी अभिसेक मोदी समित अन्य प्रसासनिक अधिकारी इसके बाद ही इन लोगों ने सादू रांगा स्थीज सीज दप्तर के गेस्ट हाउस में एक बैठक भी की मही पूर्व पर्दबान जीले के कालना अगोरनाद पार्क स्टेडियम में भी मुख्य मंचरी के आगमन को लेकर सुरक्षय वेवस्ता के कड़े इंतजाम किये गया है इस दिन हेलिकेप्टर का ट्राइल किया गया हेलिकेप्टर को हेलिपेट पर उतार कर उसका जांज भी किया गया ब्यूरो रिपोर्ट पब्लिक टाइम्स